लो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग मैं उमीद करता हूं यह आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे आप देख रहे हैं आप यूटूब चैनल इस्टी ओफिशल यदि आप लोगों को हमारे दोरा डाली गए वीडियो पसंद आती हैं तो लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा जैसा कि आप सभी को पता ही है कि हम एक्सल के अंतर जात उसके कुछ फॉल्म लेस्ट कर रहे हैं उसे शिंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम आपको बताएंगे कि हम प्रोडक्ट और सम प्रोडक्ट को किस तरीके से करते हैं चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं कैसे हैं आप सभी लोग चलिए हम सब बिना देर कि अपना एक्सल उपन कर लेते हैं रदा आप टाप टेस्ट अपलिस्ट माइक्रसाफ एक्सल उपन होज़का है तो सब्से पहले में यह रहताना चाहता हूं कि यह जो प्रोडक के लिए कोई ब्यादा के देर को समय में आती है तो हम चलिए यह करने के लिए कि यह एक था ज्ला वहता है कि ग्रापल रहते है हम है ना से शीड लंब अच सब्सक्राइम कं टीबर निचे आपकर न है निचे यह रहांब यह एक्ट ट्रम आपल ग्रेट इन द्रण आपकं क अब हम दादेनें और ब्युष पर हरी दानें गालेंगें दानें देनेम एंप दाने लेगर देखे लिए सोलू सोब्सक्राइब एंप दानेके ूदू यहां पर लिगते है राजू इश ऑजड पर दाने कि यह बादिखे लिए रामू तो इन लोगों ने पे पदात खाई दे यहां पे हैडिक डालेंगे कि वो जब एक रेस्टोरेंट में गए तो लोगों ने क्या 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 पे पदात दे यहां है मैं जाल देंगे ड्रिंक ड्रिंक यहां इन क्या आले से यहां है इन लोगेए जो एफ यहां आले सिए यहां इन लोग खिए आ यहां इन लोगों ऐ खी शीग रीग एर खी वांन लोगों चो만 अट्रिंट अर त זה क्योग फिए यह ज ने वहां थल,ट इस आ यह स여 optimistic बिदे़ टोली नहीं नहीं अब मेनियु पर उसका प्राइस भरा तो देखे इसका प्राइस के है हमने हैडिंग डाल दी प्राइस की वोल नहीं थी 40 रुपीज की हमारी कॉफी थी 20 रुपीज की अब बात रही कि इन लोगों ने यह ले तो नी प्राइस पता लगा लिया, लेकिन एक एक से तो इंका काम सलने वाला था नी, तब देखते है क्वांटिटी, याने कि इन लोगों ने कितनी मात्रा मेली उसे QANTITY की HEADING डाल दी, इन्होंने ली तीर पोर्डरिंग, और इन्होंने ली चार कॉफी, इन्होंने का मुझे यार मैं तुरी तव्यत सी खराब से चले, इतल मैं छे चाय पीएंगा आज, अब जब इन लोगोंने सब कुछ ले लिया तो अभी ये अंत में बिलिंग कराने के लिए गया है, तो पहले पुछाओं कि हम सब का अलग अलग कितना कितने कभील पढ़ रहा है, ये बताओ, तो इन लोगोंने HEADING डाली product, उसने और यहां पर लगाया product का formula, तो product का formula होगा equals product, product, P-R-O-D-U-C-T, product left parent, और left parent के बाद होगा friends, वो range जिस पे हमने quantity और वो price था, तब मेरे को मानलो quantity और price दोनों ही मेरे को यार नहीं है, किस range पर थे, तो मैं जाके देखूँगा, सिंप्ली, सचाही बता रहा हूँ, तो आम दुबारा formula लगाता हूँ, product, left parent, D2, E2, Enter, E2, sheet 1 table, F3, 120 as formula F2, तो जिन्होंने 40 की coding थे, 3 ली थी, 40 into 3 is equal to 120, अब जो यह formula friends यह हमें 3 के लिए apply करना है, तो हम shift down error से select करते हैं, जो आपने navigation के अगर हमारी वीडियो देखी है, की navigate कैसे करते हैं, तो आपको याद ही होगा कि जो first cell होता है, जिस पर हमारा cursor होता है, automatically selected होता है, तो यह तो हमारा automatically selected है, हम इसके तुरू F3 और F4 select करेंगे, shift down error से, select कर लिया, और हम यहाँ copy का formula लाएं, control D, हमने लगा दिया है, NVIDIA से बोलता नहीं है, लेकिन लग चुगा है, 80, हमारी coffee थी, 20 की और only-only थी, 4, 20 into 4, 80, और यह 60, 10 की चाय छे लिए थी, ठीक है, अब यहाँ पर हम हड़िंग डानेंगे some product, edit S-U-M-P-R-O-D-U-C-T edit S-U-M-P-R-O-D-U-C-T edit S-U-M-P-R-O-D-U-C-T edit S-U-M-P-R-O-D-U-C-T friends, आपने अगर हमाई sum की वीडियो देखी हो, तो आपको याद ही होगा sum का मतलब होता है zone, तो friends, इससे हम क्या निकाल सकते हैं, कि इन तीनों का अपना अलग-अलग निकाल गया product से multiplication करके, लेकिन some products से friends, हम यह निकाल सकते हैं, कि इन तीनों का एक साथ कुल मिलाकर कितना आएगा, तो इसके लिए हम formula लगाएंगे equals sum product, equals, as it equals, s-u-m-p-r-o-d-u-c-t, s-u-m-p-r-o-d-u-c-t, left parent, left parent, तो अब हमें यहाँ पर sellerage डाल ली है, जो, left parent, वो sellerage जिसपे price थी, और उसके पर कॉमा करके, वो sellerage जिसपे quantity थी, d2, d2, d4, d4, e2, e2, e4, e5, और enter कर देंगे, e4, sheet 1 table, g3, 260 as formula g2, तो यह 260 आ गया, अब यह सही है या नहीं हम sum करके देख लेएंगे, क्योंकि हमने product पहले से निकाल रख था है, 120 as formula f2, 80 as 60 as f5, यह आपे और equals to कर देते है, edit equal sum f2, f4, f7, f6, 260 as formula f5, यह 260 as formula f5, 260 as formula g2, और यहां भी यह है, तो फ्रेंट में आपको एक बार formula f5, इसका, equal sum product, left parent, left parent, d2 colon d4, d2 colon, d4, comma, e2 colon e4, e2 colon e4, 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 sheet 1 table h3, 260 as formula h2, हम कहें भी अभी यह formula लगाएं, तो यह answer हमारा आ जा रहा है, तो friends, यही थी हमारी sum product, और product की वीडियो, और friends, हम साथ में ही आपसे माफी बेचाते कि यह वीडियो बहुत देर आ रही है, कि हमारे साथ कुछ technical issues चल रही थी, और friends, मेरा suggestion है, आपको अगर लगता है, तो comment box में लिख कर जरूर बताना, क्या हम यह वीडियो आगे से यह सीरी जौस के साथ continue करें, कि हमें जितना मानना है, हमें समझने में या समझने में कोई आपको भी दिक्कत नहीं होते हैं, तो comment box में yes जरूर लिखिएगा friends, आपकी comments का हमें इंतजार रहेगा, और हम कोशिच करेंगे अब से friends के हर Tuesday को आपके लिए Excel की एक वीडियो जरूर डाल दें, तो friends आज की वीडियो थी यहीं तक, अगर आपको पसंद आई हो तो like, share, subscribe, comment जरूर कीजएगा friends,